मेरे प्याले बेनों बाई ओन मीतो वाप आपाज हम बात करने होले है मोकसिमाण सोर्जरी का नाम तो सुनाई होगा जिसे हम मोत्याबिंध को अब्लेशन भी कहते है दोस्तो मोत्याबिंध एक परकार की आखो की बिमारी है जिसमें आखोς में विजन कम हो जाता है बात होता है लेकिन एशा हर बार हो यह जरूरी नहीं यह कई बार कम उम्र के लोगों में भी दिखाई देने लगता है जब किसी को आँखों में चोट लग जाए या किसी परकार की बड़ी बीमारी हो उस इस्तिती में मोत या बिंद को ठीक करने के लिए डोक्टर द्वारा उसकी सरजरी की जाती है डोड़ेन सरजरी आँखों में कट लगाया जाता है इस्ट्रेस लगाया जाते है जिससे कि उसमें ओपलेशन के बार दर्द ना हो हाला कि जब सरजरी की जाती है तो सुन करने की दवाई भी उसमें डाली जाती है तो सरजरी करते समय तथा कुछ सम स्या होती है और इसको ठीक करने के लिए ये ड्रोब दी जाती है यानि कि अगर आपको ये दिक्कत होती है तो इन सभी को ठीक करने के लिए ये आई ड्रोब डॉक्टर द्वारा दी जाती है साथ ही मोलुकुल ओडेमा नाम की बिमारी है जो आखों का पिछला एरिया है उसमे सूजन आ जाती है जिसे डॉक्टर मोकूलर ओडेमा कहते है और यह जादतर मोत्यबिंद का ओप्रेशन डाइबिटीज पैशेंट में क्या जाता है उसमें यह देखा जाता है और इसी सिस्थी में मरीज का वीजन भी जा सकता है तो उसको रिक्स कम करने के लिए डाइबिटीज पैशन तथा अन्य मरीज को यह दवा ओप्रेशन के बाद लगातार डानने के लिए भी दी जाती है यदि आपको डॉक्टर यह आईड्रोप लगातार डानने के लिए दे रहा है और आप इसको डान नहीं रहे हो तो आपकी बिनाई भी जा सकती है यानि कि आप अंधे भी हो सकते हो तो जैसा डॉक्टर कहे वैसे ही आपको करे दोस्तो इस आईड्रोप को आँखों में लाने से पहले अपने आतों को अच्छे तरीके से धोले और यह निशित कर ले कि आपकी जो आईड्रोप की नोब है उपर जो टिप है उसको आप टच ना करे यदि आप उसको टच करोगे तो उसके अंदर बैक्टिरिया चला जाएगा और जिस व्यक्ति की आँखों में इसे डालना है तो उसकी गर्दन उपर करे या फिर उस व्यक्ति को लेटा दे और आँखों को नीचे से पकड़ कर पुरा खोले और इस ड्रोप को आँखों में डाले और फिर कम से कम उसकी आँखे दो से तीन मिनट तक बंद रखे जिससे की उसको बहुत अच्छा रिजल्ट मिल सके इस आईड्रोप को आप दिन में दो से तीन बार भी डाल सकते हो या दो दो बंद एक बार भी डाल सकते हो और इसके अलावा जो आपके डोक्टर आपको सजैक्ट करे आनी जितनी आपको डालने को बताए उस परकार भी आप इसको डाल सकते हो और दोस्तो इसी के साथ साथ आपको एक बात विशेश रूप से ध्यान रखनी है किसी भी परकार की आईड्रोप बिना डोक्टर की सला के नहीं लानी चाहिए क्योंकि आखे है तो रोसनी है जान है तो जाह है वरना सम मिट्टी समान है दोस्तो अब हम इस आईड्रोप के साथ इफैक्ट के बारे में बात कर लेते हैं वैसे तो इसके कुछ खास कर साथ इफैक्ट नहीं है फिर भी समान्य तोर पर कुछ ऐसे साथ इफैक्ट देखने को मिल सकते है जैसे कि आखों में जलाना सकती है एकदम से सूखा पना सकता है पी आपकी आँखे हो सकती है, सरदर्द हो सकता है, नोजिया हो सकती है, यानि कि नजला हो सकता है, लाइट की शैंसिटिवी होना, यानि कि जब आप लाइट के सामने जाओगे तो आपके आँखों पर जोर पड़ सकता है, आँखों में बार बार पानी आ सकता है, तो दोस्त नहीं तुरंट इस आइड्रोप को डालना बंद कर दे और अपने डॉक्टर से शंपर करें उम्मीद करता हूं दोस्तों अब आप समझ गए होगे तो दोस्तों ती मोक्सी मैक्स के ट्रोप के फिल्म प्रमिशन विल जानगा है दोस्तों आप मारे चैनल पर नहीं है तो चनल क को सब्सक्राइब करें उसे वड़ों को जादे चाहते शेयर करें थैंक्यू धन्याइब